ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਸਤਾਰਾਂ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਭੀਮ ਪੁਰਸਕਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਪੈਰਾ ਓਲੰਪਿਕ ਐਥਲੀਟ ਅਮਿਤ ਸਰੋਹਾ, ਮੁੱਕੇਬਾਜ਼ ਕਵਿਤਾ ਚਹਿਲ ਅਤੇ ਰੋਲਰ ਖਿਡਾਰਨ ਮਿਲਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਵੀ ਭੀਮ ਅਵਾਰਡਾਂ ਨਾਲ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਖੇਡ ਪੱਤਰਕਾਰ ਰਾਜ ਠਾਕੁਰ ਨੇ ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਆਓ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲਬਾਤ ਦੇ ਕੁਝ ਅੰਸ਼।
खेल खेलों में haryana और haryana ने जिस तरह से खेलों में अपना नाम चमकाया है वो काबिल तारीफ। और आज भीम अवार्ड मिले और हमारे साथ है अमित सरोहा।
जो इतनी बड़ी सीवियर इंजरी के बाद यहाँ तक आया, ओलंपिक तक का सफ़र तय किया है, तो बड़ी खुशी महसूस होती है और कहीं ना कहीं एक अ, मान सम्मान बढ़ा है और लोगों के लिए एक मिसाल भी है कि आप जहाँ अ, आप बेड पे रहते हैं और उससे उठकर आपने World क्लास लेवल का sports किया है और उसको भारत सरकार ने, haryana सरकार ने सम्मान दिया है, तो बहुत खुशी महसूस होती है।
प्लान्स क्या है अब आपके आने वाले समय के लिए? आपकी कोई आ, कोई प्रतियोगिताएं हैं जहां पर आप परफॉर्म करने वाले हैं, जहां पर भाग लेने वाले हैं, और किस तरह से तैयार करते हैं आप अपने आप को?
देखिए, next incoming main is major event तो हमारा पैरा एशियन गेम है जो कि कोरिया में हो रहा है, अक्टूबर में होगा वो, वही मेन टारगेट है फ़िलहाल तो, और उसी की प्रिपरेशन में हम लोग लगे हुए हैं। पर कहीं ना कहीं कुछ एक कमियां जो रह जाती हैं उनको इस बार पूरा करने की कोशिश करेंगे। जो लंदन ओलंपिक में मिस किया है मेडल, उसको इस एशियन गेम में अगर सब कुछ ठीक रहा तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के साथ अपना Best देने की कोशिश करेंगे।
हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि अमित सरोहा दरअसल प्रैक्टिस कैसे करते हैं, किस तरह से वो अपना दिनचर्या चलाते हैं और किस तरह से पूरा पूरा प्रैक्टिस करते हैं, वो बताइए हमारे दर्शकों को।
देखिए, प्रैक्टिस का शेड्यूल ऐसा होता है, सुबह शाम दोनों टाइम वर्कआउट होता है और वो आप प्लान नहीं कर सकते, वो डिपेंड करता है कि आज आपका शरीर किस तरह रिएक्ट कर रहा है। मिस भी करना पड़ सकता है और उसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं, बट वो डिपेंड करता है कि उस दिन आपकी बॉडी किस तरह रिस्पॉन्ड करती है, क्या वर्कआउट होता है, वो सब प्लान एट the support ही किया जाता है।
अमित, इस पूरी बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो ये थे अमित सरोहा और कहीं ना कहीं कहना होगा कि अगर मुश्किलों से जीतना सीख ले इंसान तो जीत जाता है, और वही करके दिखाया है अमित सरोहा ने। फिजिकल इंजरीज के बावजूद जिस मुकाम पर है वो अपने आप में खास। आज कुल सत्रह खिलाड़ियों को भीम अवार्ड दिए गए और भीम अवार्ड जिन खिलाड़ियों को दिए गए उनमें से एक खिलाड़ी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, कविता चहल। कविता, सबसे पहले Day and Night News में आपका स्वागत है।
Thank you sir.
जानना चाहूँगा आपसे कि भीम अवार्ड तक पहुँचने का सफ़र कैसा रहा आपके लिए?
ये इस पर बहुत ही अच्छा रहा, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है और इससे पहले मेरे को अर्जुन अवार्ड मिला था और मैं आज बहुत खुश हूँ।
जानना चाहूँगा कि आपका प्रैक्टिस शेड्यूल कैसे रहता है, अगर और जो प्लेयर्स है जो आपके स्तर पर पहुँचना चाहते हैं उन्हें क्या करना होगा कि वो आपके स्तर पर पहुँच पाएँ?
वो फ़िलहाल हमारे पहले haryana में एक वो बना रखी है, पहले स्टेट होता है, फिर उनकी तैयारी करवाई जाती है और फिर नेशनल में जो मेडल आता है, फिर India कैंप लगता है, फिर वहाँ पे कोचेज होते हैं, वे अलग से तीन दिन में तीन चार बार ट्रेनिंग करवाते हैं और फिर ट्रेनिंग उन्हीं लड़की तीस चालीस लड़कियाँ होती हैं, उनमें से फिर ट्रायल होती है, फिर बाहर लड़कियों को भेजा जाता है। ऐसे ही हमारा शेड्यूल रहता है।
जानना चाहूँगा आपसे कि एलिजिबिलिटी की समस्या कहीं ना कहीं आई थी सरकारी नौकरियों की अगर बात करते हैं, आपके साथ भी कुछ उस तरह की समस्याएं आई?
हाँ बिल्कुल हुआ था मेरे साथ। अभी मैं दो हज़ार दस से हुड्डा सरकार से मिल रही थी, क्योंकि दो हज़ार दस में मेरा World चैम्पियनशिप में मेरा और एक मैरी कॉम का दो ही मेडल आए थे उसी टाइम। तब अभी चार पाँच दिन पहले मेरी घोषणा इंस्पेक्टर के लिए हुई है और मैंने दो हज़ार बारह में भी World में मेडल पाया था और तीन बार एशियन में मेडल है और मैं छः सात बार नेशनल में चैम्पियन हूँ। ऐसे बहुत मेडल हूँ। फिर बहुत सारी वो हुई मेरे साथ और फिर जाके चार पाँच दिन पहले ही जवाब मिला था कि आपको इंस्पेक्टर का पद दिया गया है।
जानना चाहूँगा आपसे, एक आखिरी सवाल करना चाहूँगा कि कोई ऐसा पल बताइए हमारे दर्शकों के साथ साझा कीजिए जो आपके लिए बहुत खास था, आपके दिल के करीब है।
वो मेरा दो हज़ार बारह का World चैम्पियनशिप में ए, एक स्कोर से जीती थी, वो सबसे यादगार दिन था मेरा।
इस बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया Kavita.
Thank you sir, thank you.
तो ये थी कविता चहल, जिनका कहना है कि haryana ने जिस तरह से तरक्की की है खेलों में निश्चित तौर पर काबिल तारीफ है, लेकिन एलिजिबिलिटी की समस्या ज़रूर आई थी, लेकिन अब वो समस्या भी दूर हो चुकी है और bhim अवार्ड आज उन्हें मिला है, निश्चित तौर पर खुश दिखी। haryana सरकार ने आज bhim अवार्ड दिए हैं और जिन खिलाड़ियों को bhim अवार्ड मिले उनमें से एक खिलाड़ी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, मिलनप्रीत, जो रोलर स्केटिंग में अपना नाम कमा चुकी है और इसी के लिए उन्हें आज bhim अवार्ड दिया गया है। तो उनसे ही जानते हैं कि क्या कुछ है उनके पास आने वाले समय के लिए। आपसे जानना चाहेंगे मिलनप्रीत के जिस तरह से देखा है कि रोलर स्केटिंग इतना ज़्यादा अगर हम कहें हैपनिंग sports नहीं है कम से कम India में, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं दिक्कतें आती हैं।
दिक्कतें तो बहुत आती हैं, जैसे अ, दूसरी गेम्स जहाँ खेलने जाती है या जहाँ उनके जो फ़ॉरेन में कैंप लगते हैं, India में कैंप लगते हैं, वो गवर्नमेंट पे करती है। तो इसमें हम सारा पे खुद करते हैं, जो हमारे एक्सपेंसिव हैं बाहर जाने के, रहने के, या जो हम कैंप लगाते हैं वो सारे एक्सपेंस हम पे करते हैं। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि रोलर हॉकी को भी जैसे ये अवार्ड्स दे रहे हैं, हमें कैश अवार्ड्स दे रहे हैं, उसी की उसी तरह रोलर हॉकी को अपने अंडर लेके आए और इससे बच्चों का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। जो बच्चे रोलर हॉकी ये सोच के नहीं लेते कि हम हाँ, हमें पे करना पड़ेगा, या जो मिडिल क्लास फैमिलीज़ हैं वो पे नहीं कर सकती, वो भी ये सोचते हैं कि हम रोलर हॉकी में बच्चे को नहीं लगाएंगे, इससे अच्छा हम किसी और गेम में लगा देंगे क्योंकि पे नहीं कर सकते वो। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि ये अपने अंडर लेके आए ताकि बच्चों के माइंड से ये निकले और इससे ये गेम को बढ़ावा मिलेगा और, और, और अच्छे बच्चे इसमें लगेंगे, मेहनत करेंगे और कंट्री के लिए मेडल लेके आएंगे।
जी, साथ ही आपसे जानना चाहूँगा कि रोलर हॉकी, जैसा मैंने पहले भी कहा कि इतनी हैपनिंग गेम नहीं है, लेकिन फिर भी आपने bhim अवार्ड लिया है, कैसा महसूस करते हैं?
मुझे बहुत खुशी हो रही है क्योंकि जब एक प्लेयर को वो जो मेहनत करता है या जो भी वो अपना रेस्ट छोड़ता है, अपनी स्टडीज़ छोड़ता है, कुछ भी छोड़ता है, तो जब उसकी मेहनत का फल मिलता है और उसे बहुत खुशी होती है और मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती कि आज मैं कितनी खुश हूँ।
मिलनप्रीत, इस बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
तो ये थी मिलनप्रीत, जिनका मानना है कि रोलर हॉकी कहीं ना कहीं इतनी हैपनिंग नहीं है India में, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने bhim अवार्ड यहाँ पर जीता है, तो खास तौर पर खुश दिखी। Chandigarh से कैमरामैन श्रवण कुमार के साथ Raj Thakur, day and night news.
ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਓ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਤੇ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਜੁੜੋ। ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ Facebook ਤੇ, ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਂਗੇ YouTube ਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Twitter ਤੇ। ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ।